नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Hindi defence show में। तो दोस्तों, आप जो ये ड्रोन देख रहे हैं उसका नाम है प्रेडेटर बी ड्रोन, मतलब बी ड्रोन के समतुल्य रुस्तम सेकंड है इसका नाम, जो भारत का है। प्रेडेटर अमेरिका का है। तो रुस्तम फर्स्ट आया इससे पहले, उसमें जो था वो मिसाइल नहीं थी। रुस्तम सेकंड में मिसाइल के साथ आता है ये। तो इसमें क्या क्या खासियत है कि जिसकी वजह से ये चर्चा में है, तो आइए देखते हैं हम। पहला तो हम देखेंगे कि जी इसमें क्या क्या होता है। इसमें सर्विलांस कर सकते हैं दुश्मनों की, और क्या कर सकते हैं, और हम कर सकते हैं कि उनकी लोकेशन के बारे में जान सकते हैं। इसके रडार सिस्टम है, उससे किसी भी वायुयान की लोकेशन वो है वो पता लगा सकते हैं। तो ये तीन काम हम इससे करते हैं। और इसके पार्ट क्या क्या है, पार्ट हम देखेंगे कि इसके जो मेन पार्ट है वो ये है। पहला पार्ट तो ये है इसका कैमरा जो लगा होता है और बहुत दूर तक देख सकता है। और दूसरी बात है ये मतलब बहुत ऊंचाई तक जा सकता है हवा में, लगभग तीस से पैंतीस हज़ार फीट तक, हज़ार फीट तक जा सकता है। और जैसे ही मतलब आसानी होती है निगरानी करने में, और कोई भी यदि मिसाइल फायर करना हो या सर्विलेंस करना हो तो उसमें दिक्कत नहीं आती है। तो इसकी ये एक खासियत है। और सेकंड खासियत है इसकी कि ये वही मिसाइल ले जा सकता है कि कहीं पे मतलब जंगल में या पहाड़ पे कोई आतंकवादी या कोई सैनिक छुपा हुआ है तो आसानी से ये उसे उड़ा सकता है। तो इसकी ये भी एक खासियत है। मिसाइल शायद यहाँ लगनी चाहिए इसके, यहाँ। और जो अगला पार्ट है इसका, इसके जो रोटर है मतलब पंखे जो है वो ऊपर नहीं है। आप देखेंगे ना ड्रोन के हमेशा या तो साइड में होते हैं या ऐसे होते हैं, तिरछे वाले हैं, वर्टिकल टाइप से होते हैं। तो ऐसा ही इसमें, इसके जो पंखे हैं एक तो ये साइड में, एक दूसरा ये साइड में है। तो ये है इसकी दूसरी खासियत। और अच्छे जान लेते हैं कि पहले हम सोचते थे कि मतलब इसका इंजन कहाँ हुआ है, इंजन यहाँ भी नहीं होता है, इंजन यहाँ भी नहीं होता है। यहाँ तो इसके पंखे के लिए जो मोटर है वो होती है। इंजन जो होता है वो मेनली यहाँ पे होता है, जो कवर्ड है, कवर्ड एरिया है, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन आता है कि इसकी हाइट कितनी होती है। सब के सब डिस्क्रिप्शन में आपको ये मिल रहा है। आप देखेंगे इसमें ये Rustom Drone जो है वो दुश्मनों का काल है। इसकी जो लंबाई है वो 10 मीटर के करीब है, और जो इसकी ऊंचाई है वो लगभग 2.4 मीटर के करीब है। और जो इसका इंजन है वो थ्री ब्लेड वाला है। मैंने पहले ही आपको बता दिया था कि इंजन जो है वो ये अनकवर्ड एरिया में है, जैसा कि मैं बता रहा हूँ कि इंजन इंजन जो है वो अनकवर्ड एरिया में है, यहाँ वाले पार्ट में। तो इसने भी यही लिखा है। इसमें थ्री ब्लेड होती है नीचे से, और जो उड़ान है इसकी, इन्होंने बाईस हज़ार फीट मिनिमम बताया है, मैक्सिमम पैंतीस हज़ार फीट तक जा सकता है। और जो इसका जो वज़न है वो बहुत ही कम होता है, मतलब कि एक कुंटल जो एक टन है उससे उससे दोगुना होता है, लगभग एक पॉइंट आठ टन के करीब इसका वज़न होता है। और जो इसका समय होता है वो मिनिमम चौबीस घंटे और मैक्सिमम ये चौबीस घंटे तक उड़ान भर सकता है। मिनिमम तो कितना भी हो सकता है खैर। और इसकी जो रफ्तार होती है वो लगभग 280 किलोमीटर पर आवर होती है, जो कि एक ड्रोन के लिए सफिशिएंट है। और, और अगली जो खासियत है इसकी, हम उसके बारे में बात करेंगे तो अगली खासियत क्या है जी, रुकिए एक मिनट। अगली खासियत है इसकी क्षमता। ये मीडियम लॉन्ग रेंज और इलेक्ट्रो ऑप्टिक क्षमता के साथ होता है और इसमें सिंथेटिक अपर्चर रडार लगा होता है। जो रडार होता है इसका कहाँ होता है जी, ये रडार जो होता है वो यहाँ होता है ऊपर के साइड में, जिससे ये किसी भी प्लेन को डिटेक्ट कर सकता है और उसे हवा में मार सकता है। ये इसकी खासियत है। अगली बात आती है कि इसका निर्माण किसने किया। निर्माण किया भैया डीआरडीओ ने, और ये सीरीज का सेकंड ड्रोन है, रुस्तम टू। इससे पहले जो था ऐसा ही ड्रोन था, लेकिन वो जो है वो हथियार नहीं ले जा सकता। इसका इस्तेमाल कौन-कौन कर सकता है? एक इस्तेमाल कई बार होता है कि इस्तेमाल सिर्फ नेवी ही कर सकती है, या इस्तेमाल सिर्फ वायुसेना ही कर सकती है, या इस्तेमाल सिर्फ थल सेना ही कर सकती है। तो नहीं जी, इसमें ऐसा नहीं होता है। इसमें तीनों सेनाएं इसका इस्तेमाल कर सकती है। और इसका कम्युनिकेशन इंटेलिजेंस में भी प्रयोग होता है। जैसे कहीं पे आतंकवादी गतिविधि होने वाली है या आतंकवादी छुपे हुए हैं, तो उनका कम्युनिकेशन इंटेलिजेंस के द्वारा इसके रडार सेंसर आदि से पता लगाया जा सकता है। सेंसर भी इसमें होते हैं, जैसे कि मतलब किसी भी व्यक्ति का पता लगा ले, हीट सीकिंग सेंसर, मतलब यदि किसी विमान में बहुत ज़्यादा गर्म मतलब हीट उत्पन्न हो रही है तो उसका पता लगा सकते हैं। ठीक है जी, ये हो गया हमारा चीज़। अब इसे बनाया है डीआरडीओ ने। डीआरडीओ ने अभी ये बनाया है, इसके बारे में ये डिटेल नहीं दिया है कि इसकी मिसाइल कहाँ लगेगी। डिटेल जैसे देंगे मैं आपको बता दूंगा, ठीक है।
तो इसका जो है रुस्तम सेकंड नाम है, जो डीआरडीओ ने प्रदर्शनी में बताया था अभी। इसका दो बार सफल परीक्षण हो चुका है, तीसरी बार 2019 में हुआ था सितंबर में। तो डीआरडीओ ने कहा है कि 2020 तक इसे 20 के अंत तक इसे सेना में शामिल कर लिया जाएगा आधिकारिक रूप से। तीसरा जो परीक्षण था वो असफल हुआ था, इसीलिए इसमें थोड़ा सा देर हो गया। तो जैसे ही भारत को मिल जाएगा तो भारत की आर्मी और ज़्यादा शक्तिशाली हो जाएगी। जो अमेरिका होता है वो आतंकियों को मारने के लिए ऐसे ही ड्रोन का उपयोग करता है, इसमें आदमी की ज़रूरत नहीं होती। जैसे यहाँ पे होता है तो क्लोज होता है, क्योंकि इसमें आदमी की ज़रूरत नहीं है। वायुयान में ओपन होता है, क्योंकि उसमें बैठने के लिए पायलट को ज़रूरी है सब। तो आगे हम देखते हैं कि इसके बारे में इसका जो पंखा होगा वो ऐसा दिखता है नीचे से। यहाँ पे मिसाइल फिट की जाएगी और ये पेलोड भी अच्छा खासा ले जा सकता है, एक से दो हज़ार टन तक आराम से ये ले जा सकता है पेलोड। तो ये पूरा ऐसा दिखता है जो डीआरडीओ ने दिखाया था। और जब इसमें मैंने बताया था ना कि जो पंखे चलते हैं तो ऐसे हो जाता है, ये पंखा तीव्र गति से चलता है तो ये विमान उड़ता रहता है। जनरली हमने देखा होगा हेलीकॉप्टर वगैरह में तो ऊपर रहता है, और जो फाइटर जेट है उनमें पंखा रहता ही नहीं है, और उनकी जो पूंछ होती है वो भी नहीं होती है। पूंछ होने से क्या नुकसान होता है कि भाई रडार पकड़ लेता है, क्रॉस सेक्शन एरिया ज़्यादा हो जाता है। इसीलिए रुस्तम टू खास है। ये अमेरिका के प्रेडेटर बी ड्रोन को टक्कर देता है। ये लगातार 24 घंटे तक उड़ान भी भर सकता है, और जो 2000 किलोमीटर के एरिया है उसको ये कवर कर सकता है। ये लेकिन एक बार में ये 1000 किलोमीटर तक ये उड़ान भर सकता है। इसके बाद इसे दोबारा रिफ्यूल करके रिफ्यूल करके दोबारा उड़ान के लिए तैयार किया जाता है। तो मतलब 1000 किलोमीटर के लिए ये आसानी से उड़ान भर लेता है, और जिसकी कैपेसिटी वो भी बहुत ज़्यादा है। इसके कारण ये रडार को भी जो है वो चकमा दे जाता है। और ये सबसे पहला काम यही करता है कि ये दुश्मन के कम्युनिकेशन सिस्टम को मतलब टारगेट करता है। इसका कार्य भी यही होता है, क्योंकि एक बात तो ये है कि इसमें कोई बैठा नहीं रहता तो जान माल का कोई ख़तरा नहीं रहता पायलट का, इसलिए ये सबसे सेफ माना जाता है। मतलब स्ट्राइक वगैरह करना हो तो इस ड्रोन का सबसे ज़्यादा उपयोग करते हैं।